AYODHYA से इस वक्त की बड़ी खबर मिल रही है, जहां राम जन्मभूमि ट्रस्ट से जुड़ी ये बड़ी खबर है। तो महंत नृत्य गोपाल दास को मिल सकती है बड़ी जिम्मेदारी। तो राम जन्मभूमि ट्रस्ट की बैठक में शामिल होंगे नृत्य गोपाल दास। तो बैठक में शामिल होने महंत नृत्य गोपाल दास दिल्ली रवाना हो चुके हैं। कल दिल्ली में होगी राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण को लेकर ये बैठक। तो ये बड़ी खबर आपको हम दे रहे हैं, कल दिल्ली में राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण को लेकर बैठक होगी और इस बैठक में शामिल होने के लिए संत नृत्य गोपाल दास दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं। तो बैठक में मंदिर निर्माण की तिथि पर चर्चा जो है वो की जाएगी। तो राम जन्मभूमि को लेकर बड़ी खबर मिल रही है, महंत नृत्य गोपाल दास को ट्रस्ट में मिल सकती है बड़ी जिम्मेदारी। तो राम जन्मभूमि ट्रस्ट की बैठक में शामिल होंगे नृत्य गोपाल दास। तो ये बड़ी खबर आपको हम दे रहे हैं और आपको बता दें कि दिल्ली के लिए आप बैठक में शामिल होने के लिए रवाना हो चुके हैं। तो मंदिर निर्माण से पहले जो है ये बैठक काफी अहम मानी जा रही है और इसमें तारीखों को लेकर विचार विमर्श जो है वो किया जाएगा। तो आपको बता दें कि महंत नृत्य गोपाल दास को बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है, क्योंकि लगातार जो नाराजगी थी वो यहां पर देखने को मिल रही थी और अब राम जन्मभूमि ट्रस्ट से जुड़ी ये बड़ी खबर आपको हम दे रहे हैं, जहां दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं महंत नृत्य गोपाल दास। तो बता दें कि महंत नृत्य गोपाल दास को बड़ी जिम्मेदारी ट्रस्ट में मिल सकती है। तो ट्रस्ट की बैठक में अब शामिल होंगे नृत्य गोपाल दास। तो आपको बता दें कि बैठक में शामिल होने के लिए महंत नृत्य गोपाल दास दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं। कल दिल्ली में राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण को लेकर बैठक होनी है और इसी बैठक के अब अहम हिस्सा महंत नृत्य गोपाल दास भी होंगे और माना जा रहा है कि कई बड़ी जिम्मेदारी उनको दी जा सकती है, क्योंकि संत समाज में लगातार नृत्य गोपाल दास को जिस तरह से ट्रस्ट में शामिल नहीं किया गया था और अध्यक्ष पद की दौड़ में भी कहीं ना कहीं उनका नाम सबसे आगे चल रहा था, लेकिन जिस तरह से ट्रस्ट का नाम सामने आया उसके बाद काफी विवाद यहां पर देखने को मिला था। और अब ऐसे में ये बड़ी खबर मिल रही है कि महंत नृत्य गोपाल दास को बड़ी जिम्मेदारी जो है वो मिल सकती है।